जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका T9schools dot com में। दोस्तों बात करेंगे क्रिप्टो इंडस्ट्री से जुड़े हुए पांच बहुत ही जबरदस्त अपडेट की, पांच ऐसे अपडेट की जो आने वाले समय में क्रिप्टो इंडस्ट्री में धूम मचाने वाले हैं, क्रिप्टो इंडस्ट्रीज को बहुत ज़्यादा इंपैक्ट करने वाले हैं। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात, क्या दोस्तों क्रिप्टो इंडस्ट्रीज में कोई बहुत बड़ा बूम आने वाला है अभी आने वाले समय में, जिसकी वजह से आप काफ़ी अच्छा पैसा यहाँ पर कमा सकते हैं। इस सभी के बारे में यहाँ पर आपको बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर लें ताकि डेली बेसिस पर लेटेस्ट क्रिप्टो अपडेट यहाँ पर हम आपको देते रहें। और साथ ही दोस्तों एक जबरदस्त अपडेट मैं यहाँ पर आपको दे दूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है जहां पर आप अगर साइन अप करके KYC कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको मिल सकते हैं कुछ फ्री बिटकॉइन, जिनसे आप किसी भी crypto coins को खरीद कर अपना अच्छा खासा portfolio यहाँ पर बना सकते हैं, छोटे छोटे कॉइन्स को खरीद कर। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहां पर आप साइन अप करें, उसके बाद KYC कंप्लीट करें, उसके बाद यहाँ पर आपको फ्री बिटकॉइन कुछ मिल सकते हैं। साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ अच्छे एक्सचेंज के लिंक भी मिलेंगे जहां पर आप साइन अप कर सकते हैं। और नंबर तीन, earn money without investment आपको अगर करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ ये पांच अपडेट क्या हैं और क्रिप्टो इंडस्ट्रीज में आने वाले समय में क्या होने वाला है। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर हम शुरुआत करेंगे HDFC बैंक और SBI बैंक से। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि HDFC bank and SBI bank ने हाल फिलहाल में अपने कस्टमर्स को चेताना शुरू कर दिया है कि वो क्रिप्टो में कोई भी ट्रांजैक्शंस का लेन देन ना करें। देखिए इसकी शुरुआत कहाँ से हुई। इसकी शुरुआत हुई दिसंबर 2020 से। जब दिसंबर 2020 में भारत का बजट सेशन चलने वाला था, उस समय आरबीआई ने यहाँ पर एडवाइस किया था बजट सेशन में कि भैया crypto करेंसी को पूरी तरह से इंडिया में बैन कर दिया जाए, क्योंकि ये जो crypto करेंसी है ये सही चीज़ नहीं है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि पूरी दुनिया का कोई भी देश इसे बैन करने के लिए तैयार नहीं है। केवल छोटे देश जैसे नेपाल या एक दो बहुत ही छोटे देश जैसे बांग्लादेश crypto currencies में कुछ बैन उन्होंने लगाए हैं। लेकिन दोस्तों बड़े देशों के बारे में बात करें और डेवलप्ड कंट्रीज़ के बारे में बात करें जैसे America, China, France, Germany, Japan, ये धड़ल्ले से यहाँ पर crypto currencies काम कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि वहाँ की सरकार को पता है कि जब पूरी दुनिया में crypto currencies चल रही है और ये कोई एक पर्टिकुलर कंट्री crypto currencies को बैन करता है तो दोस्तों वो पर्टिकुलर कंट्री आने वाले समय में बहुत पीछे रह जाएगा। मान लिया crypto currencies की वैल्यू आने वाले समय में और दो साल में काफ़ी बढ़ जाती है। उस समय पर अगर दोस्तों आज के टाइम में इंडिया बंद कर दे crypto currencies को, लेकिन दूसरे कंट्रीज में यहाँ पर चालू रहे। हाल फिलहाल में हमने देखा था कि बहुत सारी कंपनीज ने crypto currencies में पेमेंट एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया था। अब दोस्तों अगर इंडिया में बैन होगी तो इंडिया में तो किसी के पास crypto currencies रहेगी रहेगी नहीं, दूसरे कंट्रीज में crypto currencies की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और दूसरे कंट्रीज इसे वैलिड भी घोषित कर देंगे। उस समय पर क्या होगा, crypto currencies की वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से भारत बहुत पीछे रह जाएगा। और भारत को अगर किसी दूसरी कंट्रीज को जैसे कोई इंपोर्ट करता है, कुछ भी करता है वहाँ से, और वो कंट्री बोलता है कि नहीं मुझे तो बिटकॉइन में ही चाहिए या किसी crypto currencies में ही पेमेंट चाहिए, तो वहाँ पर भारत को बहुत ही बड़ा लॉस उठाना पड़ सकता है। इसलिए एक पर्टिकुलर कंट्री crypto currencies को कभी भी बैन नहीं करेगा। अगर पूरे वर्ल्ड के लेवल पर बैन होगी तभी बैन करेगा, वरना दोस्तों अगर बैन करेगा तो सरकार को उस चीज़ का आइडिया भी नहीं होगा कि ये जो चीज़ है बैन वाली कितना नुकसान दे सकती है किसी एक पर्टिकुलर कंट्री को।
अब दोस्तों यहाँ पर आरबीआई चाहता है कि इसे बैन किया जाए, क्योंकि आरबीआई इसमें इस आरबीआई का इसमें अपना पर्सनल बेनिफिट भी है। नंबर वन, आरबीआई अपने खुद पर्सनल खुद की crypto currencies लॉन्च करने की कोशिश कर रहा है। अगर दूसरी crypto currencies मार्केट में रहेंगे तो आरबीआई अगर लॉन्च कर भी देगा अपनी crypto currencies तो वो उतनी तेज़ी से ग्रोथ नहीं हो पाएगी जितनी तेज़ी से उसकी ग्रोथ होनी चाहिए थी। नंबर दो, यहाँ पर दोस्तों आपको पता ही है कि बैंक्स जितने भी हैं, अगर आप सेविंग अकाउंट है मान लिया आपका बैंक में, तो आपको पता होगा वहाँ पर आपको दो से ढाई परसेंट का इंटरेस्ट रेट ही मिलता है सालाना। उसमें भी दोस्तों बैंक्स काफ़ी ज़्यादा चार्जेज लगा देता है, तो आपका जो इंटरेस्ट रेट पड़ता है वो सिर्फ दो परसेंट ही पड़ता है। अब दोस्तों आप सोचिए आज के समय में क्या सिर्फ दो परसेंट सालाना कमाने के लिए कोई अपने पैसे को सेविंग अकाउंट में रखना चाहेगा? बिल्कुल नहीं, लेकिन लोगों के पास ऑप्शन नहीं है तो रखना पड़ता है। अब इसके अल्टरनेटिव के रूप में भारत में बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं, जैसे शेयर मार्केट में लोग बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए हैं आज की डेट में। पहले अगर शेयर मार्केटिंग में पॉइंट जीरो वन परसेंट लोग इन्वॉल्व इन्वॉल्व थे तो दोस्तों वो लगभग सौ गुना डेढ़ सौ गुना बढ़कर आज की डेट में एक परसेंट हो गए हैं और लगातार बढ़ रहे हैं। शेयर मार्केटिंग की तरह लोगों को तरफ लोगों का इंटरेस्ट बढ़ रहा है, क्योंकि वहाँ पर आपको जो इंटरेस्ट रेट है, आपकी जो कमाई है काफ़ी अच्छी हो जाती है। इसके साथ साथ दोस्तों लोगों का हाल फिलहाल में क्रिप्टो इंडस्ट्री की तरफ यहाँ पर बढ़ा है लुभाव, क्योंकि दोस्तों क्रिप्टो इंडस्ट्री क्रिप्टो इंडस्ट्री ने crypto coins ने बहुत बड़े बड़े बेनिफिट लोगों को दिए हैं। हालांकि हाल फिलहाल में एक दो महीने से कुछ लॉस भी हुए हैं, ठीक है, लेकिन दोस्तों अगर आप सही तरीके से अगर खेल रहे हैं तो अभी भी लॉस नहीं है, बल्कि प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा है। और आने वाले समय में क्रिप्टो इंडस्ट्रीज़ का जो बूम आने वाला है उसके बारे में भी थोड़ा सा यहाँ पर मैं बात करूँगा। ये सब यहाँ पर चल रहा है। अब दोस्तों मैंने आपको बताया था कि बैंक्स दो से ढाई परसेंट का इंटरेस्ट रेट देते हैं सेविंग अकाउंट पर, और जब आप लोन लेते लेकर लेने जाते हैं किसी भी बैंक से तो वहाँ पर आपको जो पर्सनल लोन मिलता है वो सोलह से सत्रह परसेंट के परसेंट पर मिलता है कम से कम सालाना। अब बीच का पंद्रह परसेंट पैसा कौन खा रहा है? बैंक्स खा रहे हैं बीच का पंद्रह परसेंट। यानी दोस्तों देखिए लोन ज़्यादा इंटरेस्ट पर देते हैं ठीक है, वरना कम से कम सेविंग अकाउंट पर भी तो इन्हें ज़्यादा इंटरेस्ट देना चाहिए ना। आज के टाइम में सात आठ परसेंट तो कम से कम यहाँ पर देना ही चाहिए। आज के टाइम में क्या होता है, इन्फ्लेशन इतना ज़्यादा है, दो परसेंट में तो कुछ भी नहीं होता, लेकिन बैंक्स ऐसा नहीं कर रहे हैं। बीच का पैसा कौन खा रहा है? बारह से तेरह परसेंट या पंद्रह परसेंट तक भी बैंक्स खा रहे हैं। अब जब लोग शेयर मार्केटिंग की तरफ जाने लग गए तो बैंक्स दोस्तों शेयर मार्केटिंग में कुछ नहीं कर पा रहा है, क्योंकि शेयर मार्केटिंग पूरी तरह से लीगल है, कुछ कर ही नहीं सकता बैंक्स, बैंक्स को उसमें सर्विसेज देनी ही पड़ेगी। क्रिप्टो इंडस्ट्री अभी भी लीगल भी नहीं है, लीगल भी नहीं है, तो बैंक्स यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं कि क्रिप्टो इंडस्ट्रीज़ को रोका जाए किसी तरह, क्योंकि लोग अगर शेयर मार्केटिंग में चले जाएंगे, क्रिप्टो इंडस्ट्रीज़ में चले जाएंगे, इन सब में चले जाएंगे तो बैंक्स के पास बहुत ही कम पैसा रखना शुरू कर देंगे, जिसके बाद बैंक्स को लॉस होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों नंबर वन तो आरबीआई और दूसरे जितने भी बड़े बैंक्स हैं इसलिए यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। लेकिन एक बात जरूर है कि ये सारे के सारे जो बैंक्स हैं वो जो सुप्रीम कोर्ट ने रूल दिया था, क्योंकि दो हज़ार अट्ठारह में जो रेगुलेशंस आया था आरबीआई का, सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया था कि बैंक्स यहाँ पर ट्रांजैक्शंस को क्रिप्टो इंडस्ट्री crypto currencies में नहीं रोक सकते, क्योंकि crypto currencies भारत में लीगल नहीं है, crypto currencies को लीगल रहना पड़ेगा। तो दोस्तों उसके बाद सारे बैंक्स ने सर्विस देना शुरू कर दिया था। लेकिन अब सडनली बिना कोर्ट से कोई अपडेट लिए इन्होंने यहाँ पर बैन करना शुरू कर दिया। अब दोस्तों जितनी भी भारत की एक्सचेंज है, वजीर एक्सचेंज या जितनी भी बिगेस्ट एक्सचेंज है, अनुमान ये है कि ये सारी की सारी ना कहीं ना कहीं कोर्ट में इन्होंने ऑलरेडी अपनी अर्जी दे रखी है। और दोस्तों कोर्ट से कोई ना कोई अच्छा अपडेट इसके रिगार्डिंग जरूर आएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बैंक्स जब वो चीज़ वो लोग है ही नहीं तो बैंक्स इस ट्रांजैक्शंस को रोक भी नहीं सकते। तो दोस्तों दोबारा से ये सब यहाँ पर चालू हो जाएगा, यानी बैंक्स जब तक सरकार बंद नहीं करती crypto currencies को, जब तक पूरी तरह से crypto currencies को बैन नहीं कर सकते। तो ये कहीं ना कहीं एक अच्छा अपडेट आपको देना था। नंबर दो दोस्तों, अगर usa की बात की जाए, usa क्रिप्टो इंडस्ट्रीज का बहुत बड़ा मार्केट है और पूरे विश्व में फ़र्क पड़ता है अगर usa कोई बड़ा स्टेप लेता है तो दोस्तों, और चाइना से भी आजकल फ़र्क पड़ने लगा है। तो दोस्तों usa में बाइडन ने क्या किया, जो नए राष्ट्रपति हैं चीन के, Biden 2022 budget includes new crypto reporting proposals. उन्होंने अपने बजट 2022 में न्यू क्रिप्टो रिपोर्टिंग प्रपोजल्स लिख दिए। अब एक बात का यहाँ पर ध्यान रहे दोस्तों, joe biden यानी usa ने यानी अमेरिका ने यह बात साफ कर दी है कि वो क्रिप्टो इंडस्ट्रीज को अपने देश में बैन नहीं करेगा। सरकार क्रिप्टो इंडस्ट्रीज को, crypto currencies को बैन नहीं कर सकती। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ क्रिप्टो रिपोर्टिंग प्रपोजल लेकर आएगी। प्रपोजल का मतलब ये है कि जिस तरह से टैक्स में शेयर मार्केटिंग की चीज़ें इन्वॉल्व रहती हैं, उसी तरह से crypto currencies को भी टैक्स की मेन धारा में जोड़ा जाएगा। यानी दोस्तों crypto currencies के इन्वेस्ट पर भी टैक्स देना पड़ेगा। अब ये बहुत ही अच्छी बात है। देखिए हम ये सोचते हैं कि टैक्स देना पड़ेगा तो अच्छी बात नहीं है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं ये बहुत ही अच्छी बात है कि यहाँ पर टैक्स देना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे crypto currencies पर टैक्स लगने लग जाएगा वैसे वैसे सरकार इसे मेन धारा में जोड़ती जाएगी। मेन धारा में जोड़ती जाएगी मतलब ये एक वैलिड चीज़ बनती जाएगी, जिस तरह शेयर मार्केटिंग है, और बैंक्स और कोई भी उसे आने वाले समय में परेशान नहीं करेगा। इसीलिए इंडिया में भी मैं आपको बता दूं, modi जी ने यानी modi सरकार ने यहाँ पर लीगल हाई लेवल जो कमेटी बैठाई थी वो दोस्तों क्रिप्टो इंडस्ट्रीज़ को बैन करने का प्रपोजल नहीं देकर गई। तो एक बार फिर से यहाँ पर हाई लेवल कमेटी बैठाई गई है जिसमें काम चल रहा है कि क्रिप्टो इंडस्ट्रीज पर टैक्स और सारा का सारा कुछ कैसे इंपोज किया जाए। तो आने वाले समय में इंडिया में भी crypto currencies पर टैक्स लग सकता है, लेकिन बैन होने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है। और टैक्स लगेगा तो ये एक अच्छी बात होगी, शेयर मार्केटिंग की तरह ये एक वैलिड जो चीज़ है इंडिया में बन जाएगी और आने वाले समय में बड़ा बूम देकर जाएगी। इसके बाद दोस्तों तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आपको आपने अपडेट सुन ही लिया होगा कि वजीरएक्स ने पार्टनरशिप कर लिया है मनी कंट्रोल के साथ। मनी कंट्रोल का आपको पता ही है कि मनी कंट्रोल एक बहुत ही बड़ी वेबसाइट है जिस पर दुनिया के बड़े बड़े इन्वेस्टर्स और भारत के भी जितने भी इन्वेस्टर्स हैं वो सभी आते हैं। मनी कंट्रोल पर न्यूज़ पढ़ने के बाद ही शेयर मार्केटिंग में इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि मनी कंट्रोल पर हर एक शेयर के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। और दोस्तों ये लोग सारे के सारे जो हैं शेयर मार्केटिंग वाले लोग हैं, क्रिप्टो वाले लोग नहीं हैं। लेकिन दोस्तों जब मनी कंट्रोल का यहाँ पर क्रिप्टो मार्केटिंग के साथ पार्टनरशिप हो गया वजीरएक्स के साथ, जो कि इंडिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो एक्सचेंज है, तो यहाँ पर कस्टमर्स का एक तरह से बिलीव बना है क्रिप्टो इंडस्ट्रीज पर। इसके बाद कि क्रिप्टो बहुत अच्छी चीज़ है। अब मनी कंट्रोल पर जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स थे वो सभी को अब जो क्रिप्टो के बारे में पता चल रहा है वो क्रिप्टो की तरफ भी आ रहे हैं कि देखिए मनी कंट्रोल भी बता रहा है। वो मनी कंट्रोल के बारे में उन्हें ऑलरेडी पता है कि मनी कंट्रोल हमेशा अच्छी इन्फॉर्मेशन देता है। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर crypto currencies ऐड हुई तो दोस्तों वहाँ के जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो अब crypto currencies में भी इन्वेस्ट करना शुरू कर रहे हैं, यानी अब वो शेयर मार्केटिंग और crypto currencies में दोनों हैं।
ये चीज़ क्रिप्टो इंडस्ट्रीज में बहुत ही बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट लेकर आ रही है। और मनी कंट्रोल में केवल इंडिया के ही इन्वेस्टर सर्च नहीं करते, बल्कि विदेशों के इन्वेस्टर्स भी सर्च करते हैं। और दोस्तों ये बहुत ही बड़ा इंपैक्ट है। सबसे बड़ी बात यह है कि मनी कंट्रोल को जो कंट्रोल करता है वो मुकेश अंबानी कंट्रोल करते हैं। ये Reliance की एक कंपनी है। 2014 में Reliance के लिए, Reliance के द्वारा ये एक्वायर कर ली गई थी मनी कंट्रोल और टीवी एटीन। तो दोस्तों इस तरह से कहीं ना कहीं जो Reliance इंडस्ट्रीज़ है वो क्रिप्टो में इन्वॉल्व हो चुकी है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि क्रिप्टो में इन्वॉल्व होने की पहले भी कोशिश की थी मुकेश अंबानी ने, जियो कॉइन नाम से उन्होंने कॉइन लॉन्च करने की कोशिश की थी, लेकिन वो किसी तरह से यहाँ पर सपना इनका साकार नहीं हो पाया। तो इन्होंने बोला चलिए इनडायरेक्ट रूप से crypto currencies में जाते हैं। अब इन्होंने वजीरएक्स के साथ यहाँ पर पार्टनरशिप कर ली और इनडायरेक्ट रूप से crypto currencies में आ गए, यानी मनी कंट्रोल पर पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों अब क्योंकि इनका वजीरएक्स से पार्टनरशिप है और वजीरएक्स तो बहुत ही बड़ी एक्सचेंज है इंडिया की और बाइनेंस से भी इसका यहाँ पर बाइनेंस का ही पार्ट है वजीरएक्स। तो दोस्तों अब ये क्या करेंगे, अब अपने कॉइन पर काम कर सकते हैं। Reliance इंडस्ट्रीज अब अपने कॉइन पर काम कर सकती है। तो हो सकता है बहुत ही जल्दी जियो कॉइन या किसी दूसरे नाम से Reliance कोई crypto coins यहाँ पर निकाल दे। देखो इसके बारे में अभी पक्की इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जिस तरह से इन्होंने पहले कॉइन बनाने की इच्छा जताई थी वो सक्सेस नहीं हो पाया। तो जिस तरह से ये वजीरएक्स प्लेटफॉर्म पर अब आए हैं तो दोस्तों हो सकता है आने वाले समय में ये अपनी खुद की crypto currencies लॉन्च करे। ये बहुत ही बड़ा इंपैक्ट होगा। बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज चाहे usa की हो, चाइना की हो, इंडिया की हो, लगातार crypto currencies को सपोर्ट कर रही हैं। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत ही पॉजिटिव इंपैक्ट है। अब दोस्तों दुबई कॉइन के बारे में बहुत सारे लोगों की यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा था। तो दोस्तों दुबई कॉइन के बारे में मैं आपको बता दूं, इसने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पर दिया तो था, लेकिन बहुत सारे लोग यहाँ पर सोच रहे हैं कि ये इस कॉइन का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो इसे हम खरीद लें तो हम बेनिफिट में जाएंगे। देखिए दोस्तों बहुत सोच समझ कर आप ये काम कीजिएगा, क्योंकि आपको पता ही है शिबा इनू का प्राइस किस ज़बरदस्त तरीके से बढ़ा था और किस ज़बरदस्त तरीके से नीचे आया था। दूसरी बात यह है कि इसे दुबई की ऑफिशियल करेंसी बताया जा रहा था, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि खुद दुबई की गवर्नमेंट ने ये साफ कर दिया है कि जो वेबसाइट है जो डेबिक्स यानी दुबई कॉइन को प्रमोट कर रही है वो कस्टमर्स की इन्फॉर्मेशन चुरा रही है और यहाँ पर ये जो है ये एक फिशिंग कैंपेन यहाँ पर चलाया जा रहा है। इसका जो अरब की सरकार से यानी दुबई की सरकार से है कोई लेना देना इस कॉइन का नहीं है। तो दोस्तों बहुत ही सोच समझ कर ये काम करें। ये सारे के सारे जो अपडेट हैं दोस्तों ये क्रिप्टो इंडस्ट्रीज़ में कहीं ना कहीं बड़ा इंपैक्ट लाने वाले हैं आने वाले समय में, और क्रिप्टो इंडस्ट्रीज़ के लिए ये कोई दोस्तों नेगेटिव इंपैक्ट नहीं है बल्कि पॉजिटिव इंपैक्ट ही है। अब दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जैसा कि इस वीडियो के शुरू में ही मैंने आपको बताया था, earn money without investment, earn free bitcoin और बेस्ट क्रिप्टो एक्सचेंज के लिंक मिल जाएंगे। वहां पर जाएं, Signup करें, अपनी KYC कंप्लीट करें और दोस्तों एंजॉय करें यहां पर क्रिप्टो के आने वाले टाइम में, जो कि काफ़ी ज़्यादा बूम एक बार फिर से यहाँ पर आने वाला है। थैंक यू दोस्तों, ऑल द वेरी बेस्ट. इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।